2023 की इस Newly Launched Hero Glamour X-Tec OBD Phase 2 BS6 2.0 में कमपनी ने 4-5 सबसे बड़े बदलाब किये हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ नए फीचर्स क्या है, माइलेज क्या है, टॉप स्पीड क्या है, नई ओन रोड कीमत कितनी है सारी जानकारी मिल जाएगी, आप इस वीडियो को लाश्ट तक पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना बाइक में, बॉडी स्ट्रेक्चर में कोई भी चैंजस नहीं है बाक में, जो सबसे पहला और सबसे बढ़ा जो अपडेट है, वो है इसके ग्रेब रेल को लेकर अब इस बा vacc principle वाले हाँ अपको ग्रेव रेल मिल जाते हैं जोकि aluminium body के हैं पहले हमरा आपको single piece है हमरा आपको ग्रैव रेल मिला करता था जो बहुत ज्यादा लुक में अच्छा नहीं था hero का पीछे में sticker है और इसमें आपको edge save की LED वाली tail light का setup मिलता है halogen वाली turn indicator मिलते हैं दूसरा बदला भी यह है कि अब इस bike में आपको मिल जाता है पीछे में बड़ा सा tire hugger जिसके center में hero की branding और पीछे में चार पेच का इस्तमाल किया गया अगर आप चाहें तो इसको चार मुवाले पेच का से भी खोल सकते हैं यहां पर दो रोड दी गई है दोनों ही side में और इसको joint किया गया है जोड़ा गया है इसके man nuts जो की इसके shock absorber के साथ में अटेच है और पीछे में 5 step adjustable hydraulic shock absorber और 180 70 का यहां परा foot tube last tire मिल जाता है 70 inch के allow wheel के साथ पीछे में 130 mm की drum rick मिल जाती है bike में 30 रा सबसे बड़ा जो update किया है वो है इसके silencer में इसका जो silencer है जो exhaust है वो पूरा का पूरा change कर दिया है पहले यह थोड़ा सा motor था यहां पर i3s की branding है यहां पर blue color के थोड़े से plastic body यहां पर hero की branding और इसकी जो seat के अंदर की जो cushion है यह आपको काफी ज़्यादा soft मिल जाती है काफी अच्छी cushion के साथ है जिसमें 798 mm की seat add मिलती है बाकी fuel tank के कावल के उपर में glamour यहां पर आपको 3 CBD chrome में देखने को मिलता है जिसके center में blue color की lining दी गई है और नीचे में x-tech की बैजिंग है यह plastic body है और यह है इसका metal body का tank और नीचे में blue color की strip मिलती है side body panel तक जाती है नीचे में F5 वाला sticker दिया गया है इसका जो petrol tank है वो 10 लीटर का है और tank के उपर में e20 का sticker है मतलब यह जो bike 20% ethanol और 80% petrol से चलने वाली है एक चीज में आपको बता देता हूं इसमें प्रोग्रामेट FI fuel injection system मिलता है जैसा कि इस बाइक को चलाने के लिए आपको कम से कम डेड़ लीटर petrol इसके tank में आपको रिजर्व करके रखना पड़ेगा अगर आप 40-50 की petrol भरा कर चलाते हैं तो इसकी जो fuel pump है वो खराब हो सकती है जिससे गाड़ी में missing की भी problem आ सकती है handle wire इसमें आपको normal मिलती है black color के साथ और इसमें full digital display यहाँ पर आपको मिल जाती है जिसमें bluetooth connectivity उपर में check engine turn indicator और i3S की warning की light मिलती है यहाँ पर gear neutral indicator, headlight turn indicator और side stand की warning display के नीचे में odometer, trip meter और यहाँ पर digital clock है उपर में gear shift indicator, rpm meter, speedometer और इसके बगल में digital fuel gauge और यहाँ पर आपको calendar मिल जाता है date भी देख सकते हैं और इसमें real average indicator मिल जाता है और trip भी देख सकते हैं दूसरी चीज यह है कि इसमें आपको bluetooth connectivity मिल जाती है turn white turn GPS navigation assist मिलता है और real average indicator मिल जाता है, eco mode मिल जाता है, service due reminder मिल जाता है, 105 की top speed मिलती है 65 kmpl का mileage मिलता है एक लीटर petrol में और दूसरी अच्छी चीज यह है कि इसमें आपको USB mobile charging का port भी मिल जाता है यह है engine का sound आपको नहीं exhaust का sound कैसा लगा कमेंट में जरूर बता है, यह पूरा का पूरा नया exhaust है, इसको change कर दिया है यही super splendor extract में आपको अभी मिलेगा, तो यह जो silencer है, पहले वाला silencer था जो पीछे की side से बहुत ज्यादा मोटा था और बीच में से बहुत पतला था तो यह पूरा का पूरा एक नया update है, इस bike का curve weight है 123 kg जो की disc brake के साथ मैं है, front update की अगर हम बात करें हैं, तो सबसे पहले मैं indicator को on कर देता हूँ तो जो visor है, वो आपको पहले की तरह ही piano black finish में मिलता है, नीचे में 3D में logo है, hero का, बाकी edge shape की यहाँ पर आपको LED DRL मिलती है, जो hero को represent कर दिया है, और उपर और नीचे में split LED headlight का setup मिल जाता है, पूरा का पूरा इसमें LED का ही setup दिया गया है, bike में जो indicator है, वो आपको में आपको telescopic type के suspension मिलते हैं, 30 mm diameter इसमें दिया गया, 240 mm की disc मिल जाती है, जिसमें by brake के caliper मिलते हैं, और आगे में 8018 का tube less tire मिलता है, ठारेंच के alloy के साथ में engine की तरफ चलते हैं, तो इसमें आपको combi braking का setup मिलता है, अगर आप इसकी पीछे वाली brake को दवाते हैं, तो इसकी अगरे वाली brake भी एक साथ काम करती है, केक मिल जाती है, सेल्प मिलता है, प्रोग्रामेट FI fuel injection system मिलता है, इसमें आपको BS7 का update भी दिया गया, बाकी इसमें आपको single horn दिया गया, oxygen sensor भी मिल जाता है, crash guard अभी इसमें install नहीं है, जो की company fitted आपको मिल जाता है, 180 mm की ground clearance मिल जात है, जो 10.7 PS की max power देता है, 7500 rpm पर, 10.6 Nm का torque पैदा करता है, 6000 rpm ये जो bike है, वो bank angle sensor, FI system और advanced auto sale technology के साथ आती है, जो इस segment की किसी भी bike में आपको इतने ज़्यादा advanced features नहीं मिलते हैं, चलते हैं, बाइक की दूसरी side में, अगर आप इस bike को दूसरी side से भी देखेंगे, तो देखने में ये जो bike है, वो काफी ज़्यादा, इस टैलिस और काफी ज़्यादा aero dynamic लगती है, side में आपको company fitted black color का sardi guard मिल जाता है, lady plan की safety लिए, पीछे में tear hugger दिया गया है, red color की spring दिये गया है, और यहाँ पर आपको adjustable foot packs मिलते हैं, और ये जो chance set cover है, ये आपको plastic body का मिल जाती है, इस bike में आपको कम से कम, डेड़ लीटर petrol आपको reserve करके रखना बढ़ेगा, अगर आप इसमें 40-50 की petrol बढ़ाएंगे, तो ये bike का जो fuel pump है, वो खराब हो सकता है, ये latest model है, जनवरी में ये bike manufacturing होई है दूस्तों, तो बात करें इसके price की, तो glamour x-tech disc brake की एक्सरूम क कीमत है, एक लाग 2165 रुपे, जो मैंने आपको बताई है, SMSG, Hero Surum, VIP Road, Kolkata, Surum की, अगर आप भी अपनी city की on-road कीमत जानना चाते हैं, तो आप अपनी city का नाम comment box में share कर देना, मैं आपको reply करके बता दूँगा, वीडियो अच्छा लगा, तो like करें, comment करें